नमस्कार साथियों, स्वागत है अपनी वीडियो में CUCCESS KEY92 में। साथियों, बिग ब्रेकिंग लेकर गए हैं। आज का बिग ब्रेकिंग हमारा ये कहता है कि जो चुनाव है, चुनाव क्या निर्धारित समय पर होगा या BPSC प्रधान शिक्षक की परीक्षा निर्धारित समय पर होगी। ये बहुत ही बड़ी उहापोह की स्थिति बनी हुई है। ये उहापोह की स्थिति इसलिए बनी है कि प्रत्येक दिन आप पेपर में इस प्रकार का न्यूज़ देख रहे हैं, प्रत्येक दिन सभी जगहों पर न्यूज़ इस प्रकार चलाए जा रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट पुनः जो है चुनाव आयोग पर चुनाव पर रोक लगा सकती है या लगा दी है इस तरह से, ठीक है। लेकिन निर्वाचन आयोग जो है एकदम स्पष्ट रूप से आदेश दे दिया है सभी जिलाधिकारियों को, जिला पदाधिकारियों को। निर्वाचन आयोग के साथ साथ अति पिछड़ा आयोग ने भी एकदम जो सुप्रीम कोर्ट के जो स्टे ऑर्डर जो यहाँ पर दिया गया है, स्टे ऑर्डर की बात हो रही है, इसके बारे में पूरी पड़ताल अभी हम जो है सो करने वाले हैं, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा आराम से। इसी बीच में 18 दिसंबर को चूंकि डेट जो है चुनाव आयोग ने तय किया है 18 दिसंबर और 28 दिसंबर को चुनाव होने का। अब 18 और 28 दिसंबर के बीच में 18 दिसंबर को BPSC प्रधान शिक्षक की परीक्षा भी होने वाली थी। अब BPSC प्रधान शिक्षक की परीक्षा 18 दिसंबर को होने वाली थी, लेकिन अगर चुनाव होता है 18 दिसंबर को तो क्या होने वाला है, ये बहुत ही बड़ी दुविधा की स्थिति है। और सभी लोगों के मन में, यहाँ तक कि शिक्षक जो, जो लगभग 1 लाख से अधिक शिक्षक, सवा लाख शिक्षक हैं जो प्रधान शिक्षक की परीक्षा देने वाले थे, और लगभग जितने भी सारे कैंडिडेट जो चुनावी मैदान में उतरे हुए हैं, ये भी लाखों के संख्या में हैं। चूँकि अलग-अलग सारे वार्ड के वार्ड में बहुत सारे लोग लड़े हुए हैं। उसके बाद जो नगर निकाय है, नगर निगम है, उन सब में पूरी तरीके से चुनाव में लोग लगे हुए हैं। तो इतने सारे लोगों के मन में एकदम एकदम दुविधा की स्थिति बनी हुई है। तो निश्चित रूप से पूरी इस वीडियो को देखिए और वीडियो के अंत तक आपको कंप्लीट पता चल जाएगा कि क्या होने वाला है। तो ये सबसे बड़ा सवाल आज का यही है कि चुनाव निर्धारित समय पर होगा या BPSC प्रधान शिक्षक की परीक्षा। चूंकि आप लोगों को पता ही है कि 18 दिसंबर को होने वाले BPSC प्रधान शिक्षक की परीक्षा के लिए एकदम पूरी तरीके से BPSC भी मौन धारण किया हुआ है और सबके सब मौन व्रत में है। तो क्या मौन व्रत कब तक टूटने वाला है, कब तक ये मौन व्रत टूटेगा, इन सभी बातों का पड़ताल इस वीडियो में आगे हम करने वाले हैं। तो क्या सुप्रीम कोर्ट जो है स्टे लगा सकती है या चुनाव आयोग इस पर जो अपना स्टैंड जो खड़ा कर चुकी है, क्या चुनाव होकर के रहेगी, ठीक है। तो चलिए आप लोग को आगे हम इन सभी चीजों के बारे में जानकारी देते हैं, ठीक है। चलिए फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए और लाइक करने के साथ साथ ही एकदम इसको शेयर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, उन सभी प्रतिनिधियों तक पहुंचाइए जो चुनाव में एकदम सक्रिय रूप से भिड़े हुए हैं कि उनको चुनाव लड़ना है, जो एकदम चुनाव में खड़े हैं, मैदान में डटे हुए हैं, उन तक जरूर पहुंचाइए। देखिए यहाँ कहता है कि नगर चुनाव पर चुनाव फिर टला, सुप्रीम कोर्ट ने पिछड़ा आयोग को डेडिकेटेड कमीशन पर लगाई रोक। यानी पिछड़ा आयोग, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा क्या है कि जो कन्फ्यूजन भरी बातें हो चुकी है, ठीक है। यहाँ जो सुप्रीम कोर्ट का जो मानना था, सुप्रीम कोर्ट का जो कहना है, वो यहाँ पर चुनाव को डायरेक्ट रोकने की बात नहीं की जा रही है। चुनाव, ये सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है, इसमें एक बात ये थी कि एक जगह पर आपने देखा होगा ई डब्ल्यू एस का चर्चा किया गया है और यहाँ पर हो रहा था ई बी सी का चर्चा, बस यहीं पर थोड़ा सा मतांतर हो, हो रही है। अब यहाँ पर देखिए चुनाव आयोग जो अगर डाला है तो ये कुछ तो कुछ तो सोच करके ही डाला होगा, या अपना डेट निकाल दिया है चुनाव आयोग। चुनाव आयोग इतना बेवकूफ़ तो है नहीं। तो चुनाव आयोग का कहना है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने जो स्टे ऑर्डर लगाई है, इसका चुनाव पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि हमने उससे पहले ही हमने जो आयोग है, अति पिछड़ा आयोग है या सुप्रीम कोर्ट है, जहाँ भी मतलब जो भी हमको पेपर देने थे वो हमने पूरे पेपर सबमिट कर चुके हैं, ठीक है। तो निर्वाचन जो है आयोग ने जिला को, जिला प्रशासन को निर्देश भी दे चुका है, ठीक है। वाहन व कार्मिक कोषांग को भी जो है एकदम जिम्मेवारियाँ सौंपने की बात चल रही है। उन देखिए पिछड़ा इसका जो राज्य चुनाव आयोग का कहना है कि हमने सारे पेपर सबमिट पहले कर चुके हैं और बाद में जो है ये सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा गया है। तो कहीं ना कहीं हमारा जो है सो काम एकदम साफ सुथरा है और एकदम सही से जा रहा है और ये चुनाव होकर के ही रहेगा। तो नगर निकाय चुनाव को लेकर के राज्य निर्वाचन आयोग जो है पूरी तेजी से तेजी से करने को कहा है और राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव जो है, देखिए सचिव मुकेश कुमार सिन्हा इस संबंध में विशेष दिशा निर्देश भी जो है जारी कर दिए हैं, जारी कर दिए हैं, ठीक है। सचिव का, सचिव ने कहा कि निकाय चुनाव के लिए गठित सभी कोषांग को अविलंब सक्रिय किया जाए, ठीक है। इस चीजों को तो आप लोगों ने देख ही लिया। अब आ जाइए नेक्स्ट क्या कहता है, देखिए मतदान कर्मी का भी जो डाटाबेस जो है उसको नए सिरे से अपडेट करने के लिए कहा गया। सामग्री की बातें हो रही है कि सामग्री पैकेट की बूथवार जो है जांच कराया जाए और प्रचार की प्रक्रिया में जुट गए हैं उम्मीदवार। तो ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट यदि आप उम्मीदवार हैं तो चुनाव की प्रक्रिया में निश्चित रूप से जुट जाइए और एकदम अपनी जो अपना जो क्षमता था, जो प्रदर्शन करने के लिए आप लगे हुए थे, एकदम पूरा ताकत झोंक दीजिए। आपका चुनाव 18 दिसंबर को होने का एकदम निर्धारित है और होगा और 28 दिसंबर को ही होगा। रही बात BPSC प्रधान शिक्षक की परीक्षा, तो वो भी देख लीजिए आगे थोड़ा सा एक दो पॉइंट और इसको कंप्लीट कर लीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर है सुप्रीम कोर्ट के आदेश को संशोधित किए जाने पर जाने से नहीं पड़ेगा कोई चुनाव पर फर्क। ये महाधिवक्ता कह रहे हैं कि चुनाव पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब क्यों नहीं पड़ेगा वो देख लीजिए, यहाँ पर नीचे स्पष्ट रूप से कानून विशेषज्ञ जो भी है उन लोगों ने क्या कहा, देखिए इनका कहना राज्य के महाधिवक्ता ललित किशोर ने राज कहा कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा आदेश को संशोधित किए जाने से चुनाव पर कोई फर्क नहीं पड़ने जा रहा है। उन्होंने बताया कि डेडिकेटेड कमीशन को पहले ही अधिसूचित अधिसूचित कर दिया गया था। एडवोकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष वरीय अधिवक्ता योगेश चंद्र वर्मा ने बताया कि चुनाव निर्धारित तिथि पर होने की संभावना है। चुनावी कार्यक्रम तय सीमा में करा कर करा लेने से यानी कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश की अवमानना नहीं होगी। यानी जब आदेश का अवमानना ही नहीं होगा तो कहीं ना कहीं चुनाव होगा ही होगा, ठीक है। तो अब आइए अब BPSC प्रधान शिक्षक की परीक्षा को ले लेते हैं। देखिए जब चुनाव यदि होता है तो प्रधान शिक्षक की परीक्षा को टलने से कोई नहीं रोक सकता है, क्योंकि जितने भी सारे शिक्षक हैं उन्हीं के द्वारा ये चुनाव भी कराया जाएगा और वही कैंडिडेट है एग्जाम देने के लिए भी। और सारे कोई ऐसा स्कूल या कॉलेज नहीं बचता है जहां पर वोटिंग नहीं होती हो, तो फिर लोग एग्जाम कहाँ पर देंगे। और इधर के लोग अगर एग्जाम देने पटना चले भी जाते हैं तो फिर यहाँ पर लोग कार्य कौन करेगा, यानी कौन लोग कार्य करेंगे। और बगैर शिक्षक का, बगैर शिक्षक का चुनाव हो जाए ये तो असंभव है ना, ये असंभव है ना कि बगैर शिक्षक को लगे हुए चुनाव अगर करा लिया जाए तो ये असंभव है, ठीक है। तो ये बिल्कुल साफ है कि आपकी, आपका जो एग्जाम की तिथि है बढ़ेगा, जनवरी जाए, हो सकता है कि अप्रैल जाए, जो भी जाए, लेकिन दो चार दिनों में और क्लियर हो ही जाएगा। हमें लगता है कि पाँच तारीख तक पूरा लगभग लगभग पाँच से छः तारीख तक कंप्लीट BPSC कुछ न कुछ अपना ये डालेगी और उससे पता चल ही जाएगा, ठीक है। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए। वीडियो बहुत बहुत धन्यवाद।